नमस्कार, आज हम बात करेंगे wet dandruff के बारे में या फिर गीले dandruff के बारे में। आप में से ऐसे लोग जो बोलते हैं कि ऐसे हम अगर सिर पे थोड़ा भी ऐसे हाथ लगाए ना तो पूरे नाखून में वो dandruff भर जाता है। तो इस तरह का जिनको सिर में गीलापन रहता है वो dandruff अगर लंबे समय तक चलता रहे तो कई बार वो सोराइसिस में भी कन्वर्ट हो जाता है, सेबोरिक डर्मेटाइटिस जैसी बीमारियों में कन्वर्ट हो जाता है और हेयर फॉलिकल्स को ब्लॉक कर करके पूरे बाल को झड़ा देता है। तो ये जो wet dandruff है या फिर गीला dandruff है वो होता क्यों है, उसके लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं, पूरी जानकारी इस video में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज का टॉपिक है wet dandruff या फिर गीला dandruff है। अब देखो, dandruff दो टाइप के होते हैं। पहले हमने ड्राई dandruff के ऊपर video डाला था। होता क्या है, जब ड्राई dandruff होता है तो हमें वो पता चल जाता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही हम सिर में हाथ वाथ घुमाते हैं तो उसके जो वो वाइट वाइट कलर की जो चीज़ें निकलती है वो यहाँ पर कंधे पे, यहाँ पे, फेस पे हर जगह गिरा रहता है। Wet dandruff के साथ इशू अलग है, वो पता ही नहीं चलता। क्यों पता नहीं चलता? क्योंकि वो चिपका हुआ रहता है, गीला रहता है और आपका जो हेयर रूट है वहाँ पे, जो आपका सिर है वहाँ पे वो चिपका हुआ रहता है। तो आप कितना भी घसेंगे तो वो आपको dandruff गिरेगा नहीं, गिरेगा नहीं तो क्लिक नहीं होता। और कई बार जब आप ऐसे नाखून या कुछ अपना जो नेल है ऐसे बालों में ऐसे आप लगाते हैं तो आपको वो वहाँ पर दिखता है, या जब आप कंघी करते हो तो आपको वाइट वाइट कलर का थोड़ा थोड़ा सा कंघी के यहाँ पे ऐसे चिपका हुआ दिखेगा, वो होता है wet dandruff. उस wet dandruff के साथ क्या होता है कि आपका जो हेयर का जो रूट है, हेयर फॉलिकल है, उसको ये ब्लॉक कर देता है। ब्लॉक करने के कारण बालों को नरिशमेंट नहीं मिलता और wet dandruff के कारण आपको दो तीन चीज़ें दिखेगी। एक तो बहुत ज़्यादा खुजली आपको दिखेगी और उस खुजली के साथ आपके बाल झड़ने की तकलीफ होती रहेगी। आप मार्केट में जाएंगे, बहुत सारे तेल उठा के लाएंगे कि ये वाला तेल, वो तेल, आंवला तेल, वैसा तेल, ऐसा तेल, पर वो तेल, बादाम तेल वेल सब लगा लेंगे, बट वो जाएगा नहीं, उल्टा और हेयर फॉल आपका बढ़ते जाएगा। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो ऑलरेडी बॉडी में गीलापन है, उसमें आप और नरिशमेंट करते जाओगे तो क्या होगा, गीलापन ज़्यादा बढ़ेगा, ब्लॉकेज ज़्यादा बढ़ेगा और आपकी तकलीफ ज़्यादा बढ़ेगी। तो चलिए सबसे पहले ये होता क्यों है वो जान लेते हैं। गीला जो dandruff आपको शरीर में देखने मिलेगा वो एक्स्ट्रा क्लेद बढ़ने के कारण होगा। अब ये क्लेद क्या है? क्लेद मतलब शरीर के अंदर, क्लेद एक संस्कृत शब्द है, उस शब्द का मतलब होता है शरीर में एक्स्ट्रा गीलापन बढ़ जाना, एक्स्ट्रा कोई भी लिक्विड बढ़ जाना। तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा बिना प्यास पानी पीने की जिनकी आदत है, सुबह उठे दो गिलास पानी, फिर सामने पानी की बोतल धपाधप मार रहे हैं, वो क्या बढ़ा रहे हैं? बॉडी में गीलापन बढ़ा रहे हैं, बॉडी में जल महाभूत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, वो wet dandruff करेगा। फिर ऐसे लोग जिनको कफ और पित्त, कफ किससे बनता है? पानी प्लस मिट्टी। पित्त किससे बनता है? पानी प्लस आग। दोनों में कॉमन क्या है? पानी। तो ऐसे लोग जो कफ और पित्त को बढ़ाने वाले आइटम ज़्यादा खाते हैं, जो बोलते हैं हम ना बार बार जूसेस पीते रहते हैं, एक डेढ़ घंटा हुआ नहीं कि हमें एप्पल जूस, बनाना जूस या फिर मिल्क शेक या फिर स्ट्रॉबेरी वेरी, इन सब के जूसेस जिनको पीने की आदत है, बहुत ज़्यादा लिक्विड इनटेक की आदत है कि फिजिकल एक्टिविटी नहीं है बट लिक्विड लेंगे, एसी में बैठे रहेंगे, पंखे में बैठे रहेंगे, या फिर जो सोचते हैं कि लिक्विड चीज़ें बहुत अच्छी है तो थोड़ी थोड़ी देर में पीते रहते हैं। ये सारी चीज़ें ले लेके क्या होता है कि आपकी बॉडी में क्लेद, गीलापन कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। दूध के आइटम जो लोग बहुत ज़्यादा लेते हैं, दही जो बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं, ठीक, या फिर जिनको बहुत ज़्यादा स्वीट खाने की आदत है कि खाने के बाद मीठा चाहिए, बहुत ज़्यादा खट्टा चाहिए, नमक चाहिए, ये सारे के सारे आइटम, रात में सोने से पहले जिनको दूध पीने की आदत है, दिन में सोने की आदत है, ये सब चीज़ें करती क्या है, आपके शरीर में कफ और पित्त को बढ़ा देती है, एक्स्ट्रा गीलापन बढ़ा देती है। वो एक्स्ट्रा गीलापन सिर में जाएगा और वो गीलापन क्या करेगा, wet dandruff करेगा। ठीक है, अब कई बार लोग बोलेंगे अच्छा सबको क्यों नहीं होता, फिर सब लोग तो दही खाते हैं। देखिए ये गीलापन को कंट्रोल कौन करता है, किडनी, क्योंकि उसके लिए श्लोक क्या है, मूत्रस्य क्लेद वहनम, कि आपको जो गीलापन शरीर का है वो क्लेद जो है उसको यूरिन कंट्रोल करते रहता है। पर ये गीलापन कहीं भी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो वहाँ पर रोग करेगा। जैसे स्किन में बढ़ेगा तो खुजली होने लगेगी, बालों में बढ़ेगा तो dandruff हेयर फॉल होने लग जाएगा, यूरिन क्या बढ़ेगा तो बार बार पेशाब होने लगेगा, इस तरह की बहुत सारी तकलीफ होगी। तो करे क्या, अगर आपको wet dandruff की तकलीफ है तो सबसे पहले गीलापन कम करने का काम कीजिए। गीलापन कम करने के लिए क्या कर सकते हैं, नंबर वन फास्टिंग, 24 घंटे में दो बार खाना खाना, जिससे कि कफ पित्त कम होगा, ठीक है, जिसको हम लंघन बोलते हैं। तो 24 घंटे में दो बार ही खाने की कोशिश कीजिए। बिना प्यास पानी पीना, बिना भूख के खाना खाना, रात में सोने से पहले दूध पीना या दही खाना, ये सारे के सारे आइटम बंद करो। खाने के बाद बहुत ज़्यादा मीठा खाने की आदत है तो याद रखो कि कृमि तकलीफ हो। कई लोग सोचते हैं कि गुड़ बहुत अच्छा होता है तो खाने के बाद इतना इतना गुड़ निपटाते रहते हैं। अगर wet dandruff है तो गुड़ अच्छा नहीं है, वो अवॉइड करना चाहिए। कुछ मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं लोकली और कुछ खाने के लिए, जैसे कि दो दवाइयाँ हैं जो कि बाल पर भी जाएगी और वेटनेस भी, जो गीलापन बढ़ा है वो कम करेगी। क्या क्या, भृंगराज और गुड़ूची या फिर गिलोय। भृंगराज केस पे, बालों पे बहुत अच्छा काम करता है। गुड़ूची जो भी एक्स्ट्रा गीलापन है उसको शोषण का काम करेगा। रसायन है तो आपके बालों को नरिशमेंट देने का काम करेगा और तीन के तीनों दोषों को कंट्रोल करने में मदद करेगा। तो आधा चम्मच भृंगराज पाउडर, आधा चम्मच गिलोय। भृंगराज लीवर पे बहुत अच्छा काम करता है। लीवर के प्रॉपर काम ना कर पाने के कारण अगर ये हो रहा है तो उसमें आपको ये मदद करेगा। तो भृंगराज और गिलोय आधा आधा चम्मच हनी मिलाकर खाना खाने के बाद सुबह शाम दो टाइम लेना चाहिए।
सेकेंड एक और, ये अगर किसी को गर्मी लगती है इससे तो वो यूज़ कर सकते हैं। त्रिफला नाम का जो पाउडर मिलता है आधा चम्मच त्रिफला पाउडर, और नागरमोथा नाम का जो पाउडर मिलता है आधा चम्मच नागरमोथा पाउडर। तो त्रिफला और नागरमोथा इसको शहद में मिलाकर सुबह शाम खाने के लिए 20 से 22 दिन अगर यूज़ करते हैं तो जो भी गीलापन है वो कम होने में मदद मिलेगा। बालों में तेल लगाना अवॉइड करना चाहिए जब तक बहुत ज़्यादा गीलापन है या फिर बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है। उसके बदले यही जो त्रिफला आपको बोला, इस त्रिफला के पानी से धोवन करना चाहिए। तो क्या कर सकते हैं, 10 ग्राम त्रिफला, 10 ग्राम नागरमोथा, 10 ग्राम विडंग, विडंग नाम का एक पाउडर मिलता है जिसके ऊपर मैंने वीडियो डाला है, जो कि कृमि जो इन्फेक्शन से उनको ख़त्म करता है। तो ये 10 10 10 ग्राम मतलब टोटल 30 ग्राम हो गया। इसको 1 लीटर पानी में उबाल कर हाफ लीटर कर लीजिए और इससे हफ्ते में 1 या 2 बार बाल धोइए जब तक वहाँ पे गीलापन है। जब ये आपको बालों के अंदर dandruff या गीलापन कम हो जाएगा तब उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद ऑयल लगाने के लिए आप लोकली यूज़ कर सकते हैं। एक और चीज़ याद रखिए कि गीला dandruff की जो तकलीफ है वो खास करके मोटे लोगों के पास ज़्यादा पाई जाती है कि एक्स्ट्रा फैट बढ़ बढ़ के वहाँ पे अब स्वेद जो है मतलब पसीना जो बहुत ज़्यादा आना है वो क्यों आएगा, जब जब आपके शरीर में फैट या फिर मेद धातु बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो वो जो फैट बढ़ी है या चर्बी बढ़ी है उसको कम करने का काम करे। तो मेदोहर गूगल जैसी जो औषधियाँ मिलती हैं वो दो दो गोली सुबह शाम 40 दिन के लिए ले सकते हैं, वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और ये सारे उपाय करने के बाद भी हाँ, व्यायाम एक इंट्रोड्यूस करना वो बहुत अच्छे से काम करेगा, क्योंकि व्यायाम करने से आपका मेद फैट कम होने में मदद मिलेगी, जिससे कि जो बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है वो कम होने में फ़ायदा मिलेगा। उद्वर्तन के ऊपर मैंने एक वीडियो डाला है, उद्वर्तन मतलब पाउडर को लेके मसाज करना, जो कि उद्वर्तनम कफहरम मेदसी प्रविलायनम ऐसे करके वाग्भट जी ने श्लोक बोला है। तो जो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ मेद है उद्वर्तन करने से वो फैट कम होता है, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर इस wet dandruff को आपको छः महीने के ऊपर हो गए हैं और बहुत सारे उपाय करके भी नहीं जा रहा है तो better go for panchakarma. Panchakarma मतलब पांच तरीके से शरीर की सफाई करना। उसमें जो वमन नाम का चिकित्सा है, औषधि जो आपको खिला के जो वमन करते हैं, चार से पाँच दिन आपको घी पिलाएंगे, एक दिन मालिश करेंगे और नेक्स्ट डे आपको सुबह औषधि का काढ़ा पिला पिला के वॉमिट करेंगे। वो वमन करके लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि कई बार कफ की बहुत ज़्यादा थिकिश लेयर बनी हुई रहती है जो कि लोकल मेडिसिन या फिर ओरल मेडिसिन से कंट्रोल नहीं होती। तो ऐसे टाइम पे अगर आप ऐसे टाइम पे अगर आप वमन करके लेते हैं और इसके बाद कोई भी औषधि लेते हैं तो ये उसमें बहुत अच्छा काम करेगा। बाल धोने के लिए आंवला, रीठा, शिकाकाई ये जो है सभी के सभी रुक्ष आइटम हैं, तो इनको आप 20-20 20 ग्राम मात्रा में पानी में भिगा दो, एक से दो लीटर पानी में, अगर जैसे लेडीज़ के बाल ज़्यादा होते हैं, और सुबह उसको अच्छे से क्रश करके उस पानी से भी आप बाल धोने के लिए यूज़ कर सकते हो। याद रखिए कि तेल आपको तभी लगाना है जब आपका ये wet dandruff ठीक होगा। अगर वेटनेस, गीलापन बढ़ा हुआ है और उसमें आप सोचेंगे कि अच्छा मार्केट में ये तेल बहुत अच्छा है, ये तेल लगाने से बाल इतने बड़े होते हैं, ये होते हैं, कोई भी चीज़ आपको फ़ायदा नहीं करेगी क्योंकि ऑलरेडी गीलापन है। उस पहले गीलेपन को ख़त्म करो और उसके बाद अगर आप कोई भी तेल लगाओगे तो जैसे कि 10-15 दिन या 20 दिन तक ऑयल को बिल्कुल भी मत टच कीजिए, उस ड्रा उस गीलेपन को जाने दीजिए। जब आप देखेंगे कि वहाँ का ऐसे नाखून डालने वाले पर भी वहाँ पर कुछ आपको फंसेगा नहीं, तब ऐसे कंडीशन पर आप डेली फिर हफ्ते में दो या तीन बार ऑयल लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। बाकी आयुर्वेदा में फिर इसके बाद हम जो करते हैं वो वमन कराते हैं पेशेंट को। वमन करने के बाद फिर उनको तक्र धारा, जो छाछ होती है, छाछ के अंदर औषधियाँ डाल के वो दिए सिर के ऊपर वो धारा गिराते हैं, जिससे कि वहाँ पे जो भी लोकलाइज्ड इन्फेक्शन है वो कम हो और जो मन है वो भी उनका शांत होने में मदद मिले। तो इतने सारी चीज़ें अगर आपको wet dandruff, गीले dandruff से आप परेशान हैं तो आप कर सकते हैं और आपको उससे आयुर्वेद से फ़ायदा डेफिनेटली देखने मिलेगा। तो ये video कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।